वेवेफे दो श्यास्यान आपिए अगर कोई भी कंपॉंड कार्वन और हाइड्रो कार्वन अगर कार्वन हाइड्रोजन नो उसके साथ-साथ खूयों होगा और फिर नाइट्रोजन नाइट्रोजन नॉप उनकी वेलान्सी आप मतलब ध्यान रखता है कि कार्बन की वेलिंसी मैक्सिम फोर मतलब कार्बन के कभी बीचार से जाद हगा आक्षिन के दो बनेगा और नाइट्रोजन के तीम बॉंड बनेंगे तो फिर उसका वेलंसी जो बचेगा वो एक ही बचेगा और अगर ट्रिपल बॉंड बना रहा है तो फिर वो एक ही तरफ बॉंड हो सकता है तो फिर उसका वेलंसी एक ही होगा और उसमें जनरिशन फिर कोई भी एट्रोजन हो सकता है तो मैक्सिम कितना इस पीडरी हो सकता है इस पीडियों सकता है इस पीडरीजेशन हो सकता है अगर आपने पड़ रखा है अगर एक तरफ डबल बॉंड सटाज होगा तो इसके पास दो अगर आपने इसे लिखते हैं कि मारे पास ऐसे कि अपने ऐसे लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि बाकी वैलेंसी कार्बन की वैलेंसी चार होती है तो बाकी वैलेंसी आप हाइडरीजन से सटिस्फाई कर दोंगें अगर कहीं कार्बन के सारे बांड महीं बने हुआ है तो बाकि अपने बनाओगे को सब्सक्राइब अगर माहलों उचरण वहता है तो तीन रहेगा तो यह लिखो यह लिखो एक ही बात है हमारे ही बाकी वैलन्सियम जो भी वैलन्सिय कम रहेगा उसको आइडरिजन से कॉंपंसेट करते कि अ और हाइब्रडेजिशन अपरका पता है पता है स्पी 3 स्पी 3 स्पी 2 स्पी 2 अब इक है जैसे कंबशन की बात करेंगे अगर यह साचुरेटड होता है अगर कोई डबल बॉंड यह तो इसको बन सेटिटेट बोलते हैं कि यह उसको पता चल जाएगा कि इसमें थोड़ा सा स्मोक कम आएगा अगर इसको बांड करेंगे कमशन करेंगे तो स्मोक कम आता है लेकिन अगर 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 अपने पास यह है कि बई कार्बन है और इसमें सीजिक्स अच्ट्वल्ग है सपोस्वार एक सीजिक्स अगर इसमें बहुत जादा आएगा ब्लैक स्मोक इसमें स्मोक बहुत जादा नहीं आए कार्बन की वेलंसी कार्बन के मतलब अपने रिखा कि कैसे अपन डिफ्रेंशेट कर पाएंगे कि अगर नंबर ऑफ एडरोजें एटम कम है तो स्मोक जादा आएगा फिर विकेन से थे अगरां थोड़ा सा क्लासिफाई करें अपीक कमपउट्स जो आना वो साइक्लिक हो सकते हैं और असाइक्लिक हो सकते हैं अना सो साइक्लिक और आसइक्लिक कांद्स सब्सक्राइब होता है यह इस तो ओपन चैनल करबनेकर वह सकते हैं उसके सब्सक्राइब का मतलब जिनमें double bond triple bond नहीं होका और unsaturated जिनमें double bond triple bond हो सकते हैं तो अगर कोई double bond या triple bond वाला compound है तो अगर उसे कहेंगे वो बाकी वैलन्सी मैंने आपको पता था कैसे आपको complete करना है तो अगर unsaturated है तो उसमें double bond or triple bond होका अगर saturated है तो उसमें double bond or triple bond नहीं होका तो नहीं होका तो नहीं होका तो नहीं हो सकते हैं तूसरा काम काम भी हो सकता है यह भी saturated है और इसमें पर ऐसे भी लिख सकते हैं तो भी unsaturated में आएगा कि कि अभी इसमें तो double bond है कि अगर डबल पॉन्ट होगा तो unsaturated आजाएगा फिर साइकलिक में बीट से थेट एक होगा भई इस ना तेस साइकलिक जिसमें एक होगा होमो साइकलिक रिंग्स और एक होगा हेटरो साइकलिक पॉमो साइकलिक मतलब रिंग्स मेड़ाप अपनली वन टैप पट अपने अपने तो पर आपने इसे बता देंके तरी मेंबर द्रेंग्स पोर मेंबर द्रेंग्स जहां पर यह ब्रेक हो रहा है ना दिस पार ने अट पैसे के कारबन का वेलंच कंप्रीट करने तह समयध्या से इसलिए कारबन की चार व्लंसी तो अकर आप इसे लिखा होगय है लाइन मियंध्य बेंड होता है वहां पर कारबन ये अंड कॉपर वो कार्बन होगा Imagine q तो अगर कारबन के दो बॉंड है तो अगर ऐसे हैं तो आपने से साटूरेटी बोलता है क्योंकि यहां पर कोई भी डबल बंड रॉल नहीं दिख रहा है आपको लेकिन हेट्रोसाइकलिक हेट्रोसाइकलिक का मत्तब अब यह भी सैचुरेटेटेड हो जाएगा और जो saturated और unsaturated होता है वो जनरली इपन डिफाइन करता है कार्बन कार्बन से दूसरे एटम में भी हो सकता है लेकिन उसमें functional group भी आता है तो वो फिर हमें functional group भी आना चाहिए अभी हम सिर्फ double bond carbon carbon के basis में बता रहे हैं वो में आपको clear कर दोगा आप चिंता मत करो मेरे दिमाग में आया था हो कि आप double bond को कहां लिखना चाहते हो वह बताऊंगा है हेट्रोसाइकलिक का मतलब है रिंग्स मेडप अफ मोर दन वन तैप आप अटम सो रिंग्स इन्वाल्विंग अटम सब्सक्राइब अधर दन कार्वन अधर दन कार्वन तो ठीक है यह था इधर भी च्टू है तो दिस इस अट्रोसाइकलिक कि इसमल रिंग में बीच में कारवन कारवन के बीच में ऑक्शिय नानल भी तो यहां पर भी होगा, no doubt, यहां पर भी होगा, we know that सभी जगे होगे होगे, because जहां पर line bend करेगा, वहां पर carbon है, और carbon की valency हमें satisfy करने ही पड़ेगी, that is called heterocyclic compound, अब जैसे पर नहीं का भई saturated है और unsaturated है, तो मेरे पास ऐसे molecular formula given है, C2H4O, तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, अभी दूसरे item में नहीं करना चाहता था, क्योंकि फिर आपके अतर्शर, यह functional group क्या होता है, तो वेट कर लो थोड़ा है, बहुत सारा और भी मैं classify कर सकता हूँ, मैं तुम minimum classification कर रहा हूँ, उतना ही बताओंगा ना, जितना समझ में आए, वरना फिर अच्छा कुछ भी लिखते हो, मुझे ये भी आता है, ये भी आता है, क्या फ़र्क तुमको क्या फ़र्क करता है, मुझे क्या आता है, तुमको समझ में आया तो आता है, नहीं तो नहीं आता है, तो कुन कहेंगे भई देखो, अपन ने इधर अलकॉहल तो लिखा, मैं इसको लिखूंगा तो इसको बताऊंगा saturated alcohol, इसमें कोई double bond नहीं है न, ये saturated alcohol नहीं है, ये दो carbon atom वाला unsaturated alcohol, ये वाला, देखो, अब इसका formula ये भी है, और इसका formula ये भी है, दोनों का molecular formula तो same है, तो ये alcohol लिखा है आपने जबकि ये ldide लिखा है आपने, ldide का ये group होता है, ये इसकी वज़े से आप ldide बोल रगावा है, अब मैं इसको कहूंगा saturated ldide, क्यों, इदो double bond तो है, हाँ तो वो तो ldide group है न, वो तो functional group है न, उसके अलावा बताओ कहीं double bond है तो, उसको बोल अगर ऐसे given होता मुझे, तो मैं कहता है कि unsaturated ldide, ये तो ldide है, अब double bond बना उसमें extra, तो बोलूगा कि वो unsaturated ldide है, वरना तो मैं saturated ldide ही बोलूगा, ये तो functional group है, उसमें double bond है तो वो तो functional group है, उसके अलावा बताओ, अगर carbon chain में double bond है तो, तो बोलूगा unsaturated ldide, अब ये alcohol जो है वो तो OH group हता है, तो उसके अलावा carbon chain में जब double bond होकत तो पिल कहेंगे unsaturated alcohol, saturated alcohol, unsaturated alcohol, because alcohol तो ये वाला group है, वो तो इसमें भी है, वो तो इसमें भी है, ये alcohol है, इदा double bond नहीं ये तो saturated हो गया, इदा double bond है तो unsaturated हो. उदर दोनों में ओने इसका मॉलेक्ट फर्मला और इसका मॉलक्ट बिल्कूल सेम है लेकिन यह लग लग फंक्षन रूप हो गए तो आपन कहेंगे इस में इस ग्रूप फंक्शन ग्रूप के अलावा बताओ कहीं डबल बॉंड है तो बोलूँगा अंसाचुरेटेड एल्डी एक वह साचुरेटेड रजाएगा तो इस टाइप में धीरे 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 अभी पढ़ेंगे आपको थोड़ा सा तो अपन कहेंगे ठीक है होमोसाइक्लिक रिंग अब इसमें भी सैचुरेटेड और उनसाचुरेटेड बिता सकते हैं अब डबल बॉंड तो कहीं दिख नहीं रहा लेकिन अगर बीच में डबल ब अंसाचुरेटेड रिंग साधक यह भी हे हेट्रोसनाइक्लिक सैचुरेटेड ही इसमें मुझे कहीं । तो सबस्राइब करो कि आगर उसमें कार्बन के लावा दूसरा एट्व मैं तो है प्ला हुगे- यह दोनों तो तो जैसे यह कर लें तो इसलिए कारबन के लिए करते हैं तो पता कि फार में एक ना को और जब कोई बोले का तो बता दूंगा काउंट करके बताओ तो पर गए कारबन वन तू तरी फॉर फाइव कारबन से कि इसमें एक कार्बन है दो वेलंसी कंप्लीट है तो इसके पास दो हीटरजन होगे तो टू फोर सिक्स एट तैन और एक नाइटरोजन वाला हाइटरोजन होगे लेवन और एक नाइटरोजन यह का इसका मॉलकुला फॉर्मला है काउंट करके बता दूगा यह साच्पूरेटेट लेकिन अगर अपनको अंसाच्पूरेटेट बनाना है अथरोजन तो बता दूगा अब कहीं भी डबल्पॉंड बना दो आपकी मरसी अब मुझे इस मॉलकुल में डबल्पॉंड कार्बन कार्बन दिख रहा है इसका मतलब वो अंसाच्फूरेट इड यह था लिए है। यह था हुआ है। सा क्लासिफिकेशन जिसके अपनको जुरू पड़ेगे अब साइक्लिक में बेंजीन जैसे कंपाउंड भी आते हैं मतलब साइक्लिक पिंग में अंसाटुरिट साइक्लिक रिंग में जैसे ऐसे हैं अपने पास साइक्लिक रिंग में तो अगर ऐसे कि बने को कारबन कारबन में गडबल पर यह तो ही साचुरेटेट रिंग सको अब अब ऐसे लिखना तो मैं काऊंगा यह अन्साचुरेटेट काउंड यह अन्साचुरेटा कमाउब यए Liberal साचुरेट साइक्लिक रिंग यह अन्साचुरेटेट्स ऐसे सबस्क्राइब यह अ यह है कि यह आंसाचो रेटट एंथा कंपाउंट यह अंसाचोड़ेट कंपाऊंट अ कार्बन चेनन उसाचोरेटट कार्बन चेंश्यूरिक दोना ही मालेक्विक फिकाइब डॉड पॉड ऑन देख रहा है इसमें रिंक के अंदर double bond है तो ring-unsaturated बोलत हुए. अगर बोलना है तो बाइब बता हुए तो बता हुए यह लोगी on-saturated बोरूटरों सब्वारों जो और रिंस अपॉरुडं़ और दियुम्वालर हुट्टर व तर अझा ट्रुट Pacific जो और रिंस अचरति लुटर यटन। इस बовалर न बनर गिसंच प्र अगर कार्बन के अलावा कोई दूसरा अटम है तो अगर कार्बन के अलावा कोई दूसरा अटम है तो पर उसमें हेट्रोसाइक्लिक भी बहुत सब्सक्राइब कि करें मैं तो जैसे है अटरोग्स कार्बन हुग उन्सक्राइब और यूजओ टुक्त टुझ दॉस्त टॉठेट्ट था कि हाइट्रोगाब बई पूसक्राइब गगए है और तो अुग पीगए अगर से ट्रकरबन सोगे जिनमें हाइडरोजन और कार्बन होंगे बस तो तो देखांट पारफिंज अगर अगर साथ ट्रिपल बॉंड नोगा तो अलेफिंस बोलते हैं उनको और अगर सारे सिंगल बॉंड ने तो पॉंड परफिंसन अगरोजन तोर्ण अगरोजन परफिंस अंप स्टियरेटि अगरोयर फढि तो अंका जनरल फ़र्मॉला CnH2 u and L aged value तो उनका जनरल फॉर्मुला दो टैप से हो सकता है एक होता है CnH21 प्लास दिस CnH21 और एक होता है CnH21-2 अगर CnH21-2 तो इसको बोलते हैं पर अलके अलके अलकेंस और पारफिंस उनमें डबल बॉन नहीं होते हैं अगर CnH21 तो आ है उनको बोलते हैं लके यह वैसे अलकेंस और अलकेंस बहुत आर ओलीफिंस एलकेंस अलकेंस होगा और अलकेंस मतलब अन्साटरेशन तो यह उत्रशन और alkyne means triple bond, यह single bond होता, alkyne है, अगर N का विली 1 है, तो CH4 होगा, तो this is called methane, अगर N का विली 2 है, तो C2H6 बनेगा, that is called ethane, N का विली 3 है, तो C3H8 होगा, that is called propane, N का विली 4 है, तो C4H10 होगा, that is butane, N का विली 5 है, N का विली 5 है, तो C5H12 होगा, that is called pentane, 6 होगा, तो I'll rate Xane, 7 होगा, तो we rate that heptane, 7 मतलब hept, और 8 मतलब opt, तो इसको अपन लिखेंगे, optane, 9 होगा, तो it is non in, और 10 होगा, तो decade, वो ऐसे non in, decade, वो आपने पढ़ाओका, पहले भी पढ़ाओका, यह भी थे हैं था, अगर इसमें का वेलिवान ना, तो लिखेंग भाई, यह तो इसको अपन कार्बन का वेलेंसी कंप्लेट नहीं है, इसमें इसमें कंप्लेट था, तो alkane में, bethane is the smallest alkane, ethane उसके बाद, इसमें smallest alkane जोगा न, इन, that will be, कम से कम कार्बन का वेलिव तो होना ही चाहिए, तो इसमें, तो इसमें यह तो कार्बन का वेलेंसी कंप्लेट होई नहीं सकता वई, क्यों कार्बन के चार वेलेंस और एके खाइटरजन से मिलेगा, तो टो कैसे बताओंगे, वो स्टेबल नहीं बता पहेंगे, तो पर कहेंगे, smallest alkane is C2H4, इसमें तो मैं बता दोगा न, ऐसे C2H4 में, दो कार्बन है, चार है, सभी एक्टम का अप्लेट का प्लेट है, इस स्टेबल, तो वो स्टेबल होगा, तो ठीक है, we'll rate that the smallest one is this, तो यह तो नहीं बताएंगे पन, smallest one, फिर उसके बाद आपन जैसे एथे लिखा, ऐसे प्रोपीन भी लिख सकते हैं, C3H6 हो जाएगा, तो प्रोपीन, C, we'll rate that 4 है, तो H कितना हो जाएगा, डबल हो जाएगा, उसका 8, ब्योटीन, मतलब गोर्ड रूट जो था, जैसे मित लिखा, इत लिखा, प्रोप लिखा, ब्योट लिखा, तो ब्योट इन हो गया, प्रोप इन की जगे इन हो गया, तो C5 लिखोंगा, तो C5 H10 हो जाएगा, तो डेकें, इस पेंटेन हो जाएगा, तो अब इसका वर्ट रूट हो गया, पेंट तो अपन कहेंगे, अब इसके की आधेन हो जाएगा क्योंकिए, इसको फालू कर रहा है तो, अगर इसमें, ट्वल वोतात, टो अपन कहेंगे, हक सीम बन गया, और इसको फालू कर रहा है, इन वाले को, यह इन का फालू पार्मूला था, ये इन का फर्मूला था एलकीन और ये इलकाइन का फर्मूला फरल्काइन तो जैसे इलकीन था इसमें भी अब आव़ासे तलिफ नहीं सकते कार्बन वन है तो हाइड्रोजन हो जाएगा ट्व इन्टू मैंनस टू जीरो अब यह तो इसर्ट नहीं करेगा तो फिर कार्बन को कम से कम टूतों हो नहीं चाहिए तो अपर लिखेंगे यह सी टू एच्टू होगा कि सी टू होगा तो टू एंटो डू फोर माइनस टू इट विल बी टू कि दन अगर कार्बन टू होगा तो वर्ट रूट विल बी दिस इत कंगर कारबन पॉन है तो वर्ट रूट ऊटता है कारबन टू है तो वर्ट रूटता है विथ कारबन ठीट ॥र ज़्य करण को रहतекс ऑगर अगर इसको कर रहे तो एंग दो इसको इसको फॉलोक यह यह थो आई नेकार नेकल उसको कर रहा है यह आपको मॉलिक्यूल तो इन लिख दो और इसको यह आइल मिलूत बाइट लिख दिया अगर सीत्री होगा तो पर लेकेंगे प्रॉप लेकेंगे इसमें सीत्री के साथ क्या होना चाहिए अपने के सीट्री होगा तो सिक्स माइनस टू मतलब फॉर तो मैं लिखूंगा कार्बन अगर तो प्रॉप तो लिखना ही पड़ेगा मुझे लेकिन वह एन है यह यह आइन है वो तो हाइड्रोजन पेट करेगा प्रोपाइट यह अब बिल्कुल वैसे ही पर लेकिंगे ब्यूटेन ब्यूटेन और ब्यूटेन तो सीफोर है एच सिक्स हो गया तो और जिसमें ही इस में दो है कम है इसमें दो और खरदिया अपने वो इसलिए यह तो मुझे पताने की दरूट नहीं सी फॉर वगा तो व्यूट हो जाएगा दिए तो पेंट हो जाएगा वरूट अब इसको फॉलो करेगा तो सब में लगा दूंगा इसको फॉलो करेगा तो इन लगा दूंगा और इसको फॉलो करेगा तो आइन लगा दूंगा नीटाइन प्रोपाइन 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 10 है तो डेक अब अगर आपने लिखा जैसे आपने लिखा इन का वेल्यू नाइन है तो ठीक है इसका मतलब है सी नाइन एच ट्वंटी नॉन एन लिखा होगा आपने और अगर सी टेन होता तो यह ट्वंटी टू होता तो डेकिन लिख देता हुए तो अगर आलो इदर से सी ओर आप और एज है तो यह चैन था मतलब है कि कोई भी मॉलीक्यूल उसके न्बर और अक्वार्बन से रिप्रेजेंट होगा कि किसी भी मॉलीक्यूल को हम उसके कार्बन के नंबर से उसको पैचानेंगे ना कि पर से हर बार आप क्योंकि यह वो डू जो नाम लिख रहे हो वो नाम किसके बैसे स्कार्बन की नंबर के बैसे से तो इसका मतलब है नंबर एटम उसका नाम कितना होगा है तो चैंज हो सकता है तो तो चंज हो सकता है बिल्कुल हो सकता है अब मानलों एक एक जामपल लिखते हैं आप आपके मेरे पास एक जामपल लेकर रहे अगर मेरे पास ऐसे कि बने डाट इस पॉर प्रॉप्ट तो कार्बन तो त्री होगा अगर मैं इसको कार्बन तीन कार्बन को ऐसे लिख रहता हूं मेरे पास तीन कार्बन है और ऐसे सभी का वैलेंसी कंप्रेड करता हूं तो सी त्री ह एट आएका इसमें कहीं डबल बॉन वगरह नहीं दिख रहा है तो अपन कहीं कि ठीक है प्रोपें न क्यों कि इसने इसको फालू किया इसको देखके बता चलो ना सी थरी था तो एन कितना हो एज कितना होना चाहिए अबिर मुझे इसको ऐसे लिखना है तो फिर मालेकलो फॉर्मला में क्या होगा चेंज होगा आप क्या आएगा सी थरी हैज कितना है थरी प्लस थरी सिक्स ये इसको फालू कर रहा है तो ये क्या होगा प्रोपीन क्योंकि इसमें टबल बन आरा ना उसको फालू कर रहा है इसका मतलब यह हुआ कि एक अंसाटेरेशन दो ऐडरजन से आता है अगर आप इसमें से दो इडरजन निकाल दो एक डिग्री ऑंसाटेशन आजाएगा मतलब एक डबल बनातेंगे एक पाइंगे इसमें कितने sigma bond है तो कांड करोगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, plus 2, 10 sigma bonds है. इसमें कितने sigma bond है तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sigma bond है. इसमें 8 sigma bond है, एक 5 bond है. इसमें 10 sigma bond है. अब अगर मालो मैंने ऐसे लिखा हुआ है, तो अपनको पता है, फिर आप hydrogen या नहीं लिख सकते हैं, आपको ऐसे ही लिखना पड़ेगा. कारबन की वेलेंसी चार से जादा थोड़ी हो सकती है. कारबन कभी चार से जादा bond नहीं बनाएगा. कारबन कै कोई भी एटम चार से जादा bond बना ही नहीं सकता. क्योंकि तीन तो एक्सेस होता है, इसलिए bond तीन ही बनेंगे किसी डियाटम के बीट में. तो इधर C3 है तो H4 आया, H4 आया तो इसमें आपने चार hydrogen कम किये, मतलब एक पाइबन बनाने के लिए तो hydrogen कम करूँगा, एक और पाइबन बनाने के लिए दो और कम करूँगा, ये प्रोपाइब, यह प्रोपाइब. अब होता है, विच्छल कर इसलिए तो मतलब होता है, जैसे आपने लेकेगे, मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, बुटाइल, पेंटाइल, हिकसाइल, हैप्ताइल ऐसे अएशे, अलकेजुगूग बोलता है. तो अलकाइल ग्रूप इस रिप्रेजेंटेट बायर अलकाइल कुछ कोई भी अलकाइल गूप जोता इट इस फॉर्मड बई लिविनेशन ऑफ वन हैडर्जन अटम फ्रम दर हैड्रोकरब तो क्या करेंगे इसको लेखेंगे अलकाइल ग्रूप आर्ट से तो रिप्रेजन करेंगे इट इस फॉर्म बाई रिमोविंग वन है वन है तो अगर मेरे पास मुझे साचुरेटिट इस टाइप से तो इसका मतलब तो अगर मुझे इसमें से एक हाइड्रोजन रिमूब करके बता ना है तो आप ऐसे बता दू कर दिया एक हाड्रोजन हटा दिया जाए तो उसका अलकाइल ग्रूप आ जाएगा तो ठीक है मैं ऐसे बहुत सकता हूं फिर उसका जनरल फॉर्मॉला इस सी एन एच टू एन प्लस वन फॉर्ट एलकाइट्रोजन इसका मतलब यह हुआ कि मेरे पास अगर सी एच तरी है कार्बन वन होगा और हाइड्रोजन त्री हो जाएगा तो यह एक कार्बन एटम जब नंबर ऑफ कार्बन एटम से वर्ट रूट चूज होगा तो यह बोल दूंगा मैं मित तो होना चाहिए वर्ट रूट क्योंकि एक कार्बन एटम है और इसलिए विकोज आपने एक हाइ तो मैं लिखूँ का C2H5 तो ठीक है दो कार्बनेटम तो यह हो जाएगा इथाइल अगर C3H7 तो प्रोपाइल C3H7 तो C4H9 बताल पंधल लग गट विदते ऐट लिजाइल C5H11 then it is fentavais so that is how we write the alkyl group that is how we write the alkyl group ठीक है अब मान लो कि अधियूम करते हैं आपन आपने कहा कि एक हाइड्रोजन रबूब करो तो आइल ग्रूब लगता है कि मान दिया वही कि अना एक हाइड्रोजन रबूब करो तो उनको एक वह लगे करता है कि की तोमशे स्ट्रक्चर लिखने की थर अइन सक्ट सब्सक्राइब कारबनेट ओ कार्बनेटा में तो इत तीन कार्ब टीम ए में तो प् Tablet है वीउट पांच lais यहित वी भी नियूंब करें है लेकिन ब्यूटे सीट्सव्य है मैं उसको ऐसे बीट सकता हूं यह стран गपम इसमें तो ब्रांचिंग नहीं हो सकती क्योंकि ब्रांचिंग को करोगे क्या ऐसे थोड़ी लिख दोगे लोग है अब मैंने उदर को लिख दिया तो हो गया हम तो ऐसे लिखेंगे नमबर एक दो तीन कार्बन अपस में अटास्ट है अब चाहँ से स्ट्रेट चेन लिख लो ज़्व इसको नहीं कर सकता है क्योंकि यह तो चारों के चारों स्ट्रेट चेंग में थे यह इसको बीख लेगे इसको ब्रांचिंग नहीं बोल सकता यह तो वन टू थ्री एदर होगे वं टू तू ट्रीट अब उधर थोड़ी ऑसे लिख दोगे यह तो लीनियर प्रांचिंग यह ब्रांच इना तो सीधर डिफरेंस ब्रांच इन नौन ब्राच्च अगर वांच इंग हो का तो कैसे इसे बांच शक्ती है तुछ up एक पांच कार्बान एक टीक यह यह आप इसे भी लिख सकता हूं में इसमें भी सिर्फ पांच कार्बान पांट इसके तिन नाइडरोजन क्यूंकि एक कार्बन कार्बन से बांट बन गया तो कियों कि वयर योव कर। अगर तो मतलब यह भी सीच्ट वह भाइंट तो हो गया अब दो लेकिन वाला तो हमेशा होता है मतलब यह भी सीस्टरी होगा इन दोनों का मॉलक नंबर ओफ एटम दोनों में सेम होंगे इन दोनों अगर सिर्फ ब्रांचिंग करोगे अगर सिर्फ ब्रांचिंग करोगे तो सिर्फ ब्राइचिक से तो हमने अलकीन क्या होते हैं अलकीन क्या होते हैं यह देखा और अलकाइल ग्रूप क्या होता यह देखा अब हम बाल चीक की बात करेंगे उस से पहले देखते हैं कि अपन को क्या-क्या बोला गया और क्या-क्या अपन को सुनना था तो जनरल फॉर्मला आफ अलकाइल ग्रूप विल भी CnH2N-2 और CnH2N-1 तो अपन कहेंगे भई अगर एक हाइडरोजन कम करना है तो आप अलकेन के लिए अलकाइल ग्रूप लिखा था आपने तो यह एथेन था तो इसको अगर इथायल ग्रूप लिखना है तो मुझे ऐसे कर लेगा एक अटा दिया मैंने तो अटाया तो कहीं तो लगाओगे उसको जाके हां तो तो इस पर ग्रूप रूप को एथे अब वो करा कि यह तो ठीक है आपने ऐसे का कि कि आपने इसको सिएन एच्टुएन माइनस एच्टुएन प्लस वन कर लिया एक हाइटोजन अटा दिया माल लिया अब वो करें कि सर अगर ऐसे पहले से ही ऐसे है तो और मैं इसको एथेन बोलूँगा तो फर मैं क्या करोंगा और इसका फार्मुला तो सिएन एच्टुएन प्लस एच्टुएन है तो फर क्या करोंगा तो कहेंगे अपन ठीक है बाई कोई बाद नहीं इसको सिएच्टू डबल बॉन सिएच लिख लेता है एक हाइटोजन आपने हटा दिया तो फर इसका नाम भी फिर आप एथेन लिखोगे इसको भी एक हाइटोजन रुमूफ करोंगे तो आईल ग्रूप आएगा वाई एल तो फिर तो फिर इसमें तो आपको ऐसे लिखना पड़ेगा सी एन एच्टुएन माइनस वान इसमें तो पहले से ऐसे था तो अब यह ए तो इसको आप एथाइन बोलते हों और इसका फॉर्मुला आप मुझे जनरल फॉर्मुला देते हो सी एन एच्टुएन माइनस दो तो अगर इसका एल का एल बलाना है तो तो एक हाइटर के नटाना पड़ेगा तो अपने ऐसे लिखेंगे तो फिर इसको क्या बोलें तो कहेंगे कोई बात नहीं इसको बोल तो इथाइन आई तो फिर इसका चैनल फॉर्मुला क्या होगा उससे भी माइनस दो पर लंट करता है यह लो एक है अब वह नहीं करना कि माइनस ठ्री लिख लो लिख लो तुमारी मर्जी मैंने तो बताए है कि वह इससे करना तो अलकाल ग्रूप अलकीन में भी हो सकता है न कीन में भी हो सकता है तो पूछा मैंने बता है औरना मैं आगे बताता है अब मैंने बता गिया इसको ठीक है अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं पर नहीं एक क्योंकि जितने क्वेश्चन आएंगे वो अगर हमारे सुट आउट हो जाएं तो फिर उससे काफी अच्छे concept भी बच जाते हैं कि फुर दिमांग में कोई confusion नहीं रहता है कें देर मोर दन कें देर मोर वर्ड रूट्स आफ्टर डेक हां बिलकुल हंडर्ड था थाउजन भी होता है कोई प्रूपन लेकिन अपने को सिर्व वर्ड पर थोड़ी रिसर्च करनी है राइट ठीक है बिलकुल होंगे मतलब 12 पेंटा डेकें ऐसे अपने पढ़ेंगे भी थोड़ा सापना और देख लाए कॉश्चन अच्छा एक कोश्चन है नीचे आला नहीं दिख रहा नहीं बढ़ सकते हैं चला पाद दूसरा देखते हैं फिर अपने पास है अंसाटिरेटेट कैन अनली भी इफ दडबल पॉन्ट और ट्रिपल पॉन्ट अकर्स अनली बिट्विन दे कार्बन अटम स्ट्राइट बिलकुल राइट लेकिन वह सिर्फ कार्बन अटम में अपर अंसाटिरेटेटेटरिक हेड्रो सैकले करें और नाइटरोजन में भी डबल पॉन्ट होता है यह कोई फंच्छन ग्रूप थोड़ी होता है अगर अगर आप इसे लिखना होका अपन से कहें कहीं कि दिको कि असे माल नो अपने पास अच्छिक लिखना है अपने पास अपन इस इस अपने नियू अपने दिडित भी सुन इस इस अपने अन्सा अ अब बएप आप अब अब सब्सक्टर अ गर आप मुझसे अंसा अपने अचुए यूट थो अब आप अगर आप मुझसे अंसाटुरेटेट इसो इसे विद एक शोगे तो हां है उसमें तो बता है क्या करना है ठीक ना मतलब कमपाउंट में को कोई प्रोब्लम नहीं है नहीं प्रोब्लम आएगा वापन को क्या करना है मैंने एन नाइन का क्या है न न न न लिका है नॉन अगर अलकेन होता है तो नॉन एन हो जाएगा न कि अपने वर्डरोटी लिए ठीक है अब ठीक है मैं अटा रहा हूं को है यह वालो पाट थोड़ा ध्यान न अच्छे से पैसे एक पाट स्कूल अब न मुस्क्री पहले हैं पर ही फोकस करेंगे अभी वाट है तो सब्सक्री ग्रूप्स मैं ग्रोप से लिख लेते हैं कि अलकेल्स और उनके नाम अपन लिखने वाड़ हैं अब यह पर नेम को ही अपन पहले डिस्कूस कर रहे हैं तो उनके नाम डिस्कूस करेंगे अब जैसे अपने लिखाना है यसे यह कार्बंचेंग है अब हाइड्रोजन से बार पार इसलिया नहीं लिखने से क्या होगा ना कि अपन वह पूरा ऐसे मर्ज हो जाते कुछ समझ में आता कि इसको कहां लिख रहे हैं कार्बंचेंग में लिखा अपन को पता है तीन है अगर डबल पॉंड नहीं लिखेगा तो प्रोपिन भूल दूंगा ठीक है इसे भी लिख सकता हूं क्या प्रपड़ेगा मज़ें बिलकुल लिख सकता हूं अगर मैं इसको ऐसे लिखूंगा तो यह नॉर्मल प्रोपाइल रहें चेन है प्रोपाइल का मतलब है कि यह प्रोपेन था इधर आई डूर्ट है आपके अपके ज़रूरी नहीं इसका प्रोपर स्ट्रॉक्चर देखें कर दोसरा कार्बन का एक बॉंड दूसरा बॉंड और थर्ड बॉंड एक अंदर की तरफ होगा बॉंड एक बाहर की तरफ होगा इस पितरी बना बढ़ाने सारे के सारे इनके बीच में बढ़नेंकल सुट भी अरॉंड यह वाला बढ़नेंगे जोगा 109.28 मिनिट जैसे बनाने पड़ेंगे तो आप इस में तो एक आप हैटरजन आसे लिख लो हो से अलच एक आप हैट को आप आप इसे थी तो अविस ने यह अखा तो अब रॉप में लिखी थे ए से लिखो एसे लिखो इस लिखो इस अप्रोपेल आ कि मतर्न अगर आसे लिखो तो तो मैं गांगा इसमें चार कार्बन इतम है यह वाला च्टू है यह वाला च्टू है और यह वाला भी सीच तरी एंद दाट विगाद इसके जगे मैं ऐसे लिखता है तो में विटेन बोड़ देख इस अब यूटे अधिसकाल बॉंड लाइन नुटेशन्स कार्बन दिखाने की जुरूद नहीं पड़ती है कि अगर कोई कार्बन ऐसे ना जैसे पर नहीं से लिखा है वाण टू टू ट्री फॉर फाइफ सिक्स तो इसको एन हेक्सेन लिखता है नॉर्मल है से नॉर्मल मतलब अगर कोई अगर ब्रांचिंग नहीं तो जैसे यहां पर ब्रांचिंग तो है नहीं आपने तो यहां पर सीधा सीधा लिखा तो मैं इसको नार्मल प्रोपेल निखता नहीं एडर टो ora है सिर्यकरवार से कि तो आख इस aik जाने काला चाहित हाए से कि दूकर अपयाओं आप जो अब फिरूटेल नौर्मल अगर श्राइट जैने तो अन्डेस टोडाग Worksnamand लिली वे नार्म है तो नॉर्मल प्रॉपाइल हो गया अगर मैं ऐसे लिखूंगा ना विटेन को जैसे अपने पास अब इसका और इसका मॉलकला फॉर्मना से यह हो गया अगर ब्रांचिंग हो गया तो आपको बताना पड़ेगा कि उसमें ब्रांचिंग हो रही है तो वैं आपको यह बताना चाहता था कि यह और आईजो का मतलब क्या है प्रोपा लिखने का मतलब है जब आप किसी को हटाओगे इससे तो कुछ तो लगाओगे ना इसमें इसको छोड़ता होगा यह कुछ तो इसमें लगाओ गया मालोग मेरी मर्जी मैं ऐसे लिखता हूँ वह हटाया ही इसके लिए है कि कुछ लगाना पड़ेगा लोग अलकॉल लिखते हैं तो इसको ऐसे लिखता हूँ यह नार्मल प्रोपाइल अलकॉल है इसको ऐसा ग्रूप कहीं लगा तो इसको भी इसा ग्रूप कहीं लगा सकते हैं तो अगर आप इसे अटा रहे हो तो कैसे आप ग्रूप बनाओ तो आईजोब्यूटेंड तो जब कोई प्रोपाइल लिखते हैं अपन तो प्रोपाइल में अगर यहां पर अब यह एज़ग्रूप आगिया तो यह कहीं अटास्ट है या इससे को फंक्शिल गूप अटास्ट तो नॉर्मल प्रोपाइल में तीन कार्ब तो फिर अगर यह ऐसे होगा और फिर यह कहीं रिटास्ट है मतलब जैसे अभी बताएं तो नुमलें तो फिर अगर यह तो प्रोपाइल अलकॉल तो अगर मैं इस ऐलकॉल को यहां लिट दूं तो मेरी मर्जी तो पर न कहेंगे कोई बात नहीं यह अईजो प्रोपैल नकार इनिया वह कैसे मूझे कैसे पता चलेगा इस आई उप्रोपैल अलकॉल है तो उपन कहेंगे यह जो ग्रूप लिक ना आप ने इसको आई जो ग नहीं यह तो स्ट्रेट चेन है इसको ऐसे बनाने चाहिए आपको तब इम आई जो बताऊंगा वह वी उपर की तरफ क्यों बनाया नीचे की तरफ बनाना था आपको ऐसे नहीं होता अगर आप नहीं अगर अगर आप वह बन जाएगा अगर मैंने यहां पर एक पैरा क्लोरो फिनल तो मेरी मर्जी में यह पर लिख दोना है यह भी यह किस किस पोजीशन पर कैसे किसे भी कंपांट को हम पैचानते उसके नाम से समझें किसी भी कंपाउंड को हम पैचानेंगे उसके नाम से ना कि उसको देख के अच्छा यह टेड़ा दिख रहा है नहीं नहीं यह नहीं हो सकता नाम अगर सेम है तो मॉलेकुल सेम है उसी नाम के लिए बढ़ रहे हैं तो अपन क्या देंगे भाई यह आई सोग्लोप है अगर मैं इसको ऐसे लिखता हूँ CH3 CH2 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 तो मैं इसको लिखोंगा N-butyle तो ब्यूटेन था ब्यूटेल बना लिया आपने तो मैं इसको लिखोंगा आईजो ब्यूटेल आपको पता है यह आईजो ग्रूप है अब यहां कार्बन चेन बढ़ाते रहो आईजो ब्यूटेल आईजो पेंटाइल आईजो एक्साइल बनाते रहोंगा अब आईजो पेंटाइल आईजो पेंटाइल यह आईजो बन गया यह पांच आर्गेंट अब तो आई सब्सक्राइब तो अगर मैं ऐसे लिखू तो अगर मैं ऐसे बनाता तो मतलब कार्बन चेन अभी भी है आपने यहां नहीं बनाया इसका मतलब वह आईजोजन से वेलंजी कंप्रीट करूब इसलिए यह बनाने का मतलब ही है कि यह कहीं अटास्ट है या इसमें कुछ अटास्ट है तो आप पुलते हों लो कि ऐसे बनाती है करो लो भई आई सब्सक्राइब ठीक है यह आई सब्सक्राइब करते हैं यह अपन को समझने आगे हैं कोई प्रॉपर नहीं है अब इसमें तो मैं और भी तरीके से लिख सकता हूं वह कैसे तो मैं कहूंगा वैसे भी लिख सकता हूं इसको अलकेल ग्रूप माल लो मैंने थोड़ा और ब्रांचिंग कर लिया या इसमें भी मैं थोड़ा और ब्रांचिंग कर सकता हूं को जैसे इस इसपे वह सेदर भी ना इतको ऐसे यह वाला ग्रूप लोगा बना लिए गार अगर तो इसको पर प्रेजंट है तो इसको पर कहते हैं यह पूरा इतना कार्बन उससे चारों तरफ तो उसको पर कहते हैं नियो पंटाइल इस नियो पंटाइल दें दिस विल भी यह नियो था इसको पर नियुक्त और टोटल अलकॉल ग्रूप में कितने कार्बन एक्टम है छेड़ तो यह टोटल में कितने कार्बन थे पांच तो अपर ने पर टाइल लिखा तो इधर टोटल कितने हैं छे तो नहीं एक साही लिखो नियों में ब्योटल प्रस पॉसिबल नहीं है इसको नियों नहीं बोलते हैं नियों में कम से कम पांच कार्बन एक्टम होंगें नियों में कम से कम पांच कार्बनंटम होंगें नियों में कम से कम 5 कार्बन एक्टम का थीक हैं तो इसको नियों नहीं बोलें कि तो फिर इसको क्या बहुत सकते हैं आप टर्शरी बुटेल बहुत सकते हो इसको टर्शरी बुटेल बहुत सकते हो सबस्क्राइब बुटेल में इसको टरो टर्शरी को अच्छानिस काती है इसको टरो सभी ने किया करना चाहता हुना नाइण इन एलाना चाहता भी फिर एक वर्ड़ आधा नाइग बताओ ठीक ठीक है, अभी मैं इसको अठार हम है, अपनको आईजो और नियो पता चल के, आईजो क्या होते हैं, नियो क्या होते हैं, नॉर्मल क्या होते हैं, वो पता चल क्या डिग्री ऑफ कार्बन आटम, कोई भी कार्बन आटम, कितने तरफ से कार्बन से अटास्ट है, वो उसका डिग्री डिजाइड करेगा, कोई भी कार्बन आटम, कितने तरफ से कार्बन से अटास्ट है, वो उसका डिग्री डिजाइड करेगा, एक यह कार्बन एक तरफ से कार्बन स्ट्रेशट तो टो तरफ से वह नुए-धन-वाले हूंगे जो लास्ट में टास्ट होते हैं वो सब ट्रियों कि तो कोई भी कारग्न एंटम कितने तरफ से कार्बन से टास्ट हो उसका डिग्री डिसाइड गा इसमें 5 1 दिग्री कार्बन इसमें 2 2 डिग्री कार्बन वन तरफ से कर्बन से टेस्ट हो उसका डिखरी होगा और जो कार्बन का डिखरी होगा उसके हाइड्रोजन का भी वही डिखरी होगा तो वन डिखरी हाइड्रोजन एक्टम कितने हो गए इसके पास तीन इधर भी इधर भी इधर भी इधर भी इधर भी और इधर भी तो इसमें फिफ्टीन वन डिखरी हाइड्रोजन एक्टम हो क्या है वन डिखरी है जटम होगा है जितने कार्बन थे उसको वट डिखरी कार्बन हरे कार्बन के पास तीन इधर भी इधर भी तो फाइव इंटू त्री जो कार्बन होगे तो जितने कार्बन एटम है तो फाइव डिखरी कार्बन एटम है तो फाइव इंटू हरे के पास त्री है तो इक्वल टू हो गया फिफ्टी one degree hydrogen atom तो टू ड्री neighbors क difए टोइस के पास कंगे दोगे इसके पास में फूर वन डिखरी आप टूगी देजन इर्दी है कोई भी कार्बन एंटम जो भी टर्मनल कार्बन एंटम होगा क्योंकि डिग्री फर कार्बन एंटम होता है तो नंबर आफ साइड बैविच दकार्बन एंटम इस अटास्ट वित अधर कार्बन अधर आटम उसका दिवर डिषाइड करेंगा है कि टेके वान गीकर टो डिकीर कार्बन एंड बिएकिने तरफ से कार्बन कार्बन से टूगा इधर से तू दिग्री ओ गया यह तीन सबसें अचाहिज फे धर से बीदर से बीदर से थी थिटरी कार्बन एक नॉ Bowl प्लेक्ट कि कार्बन एटम में डिगरी कैसे बताते हैं अगर मेरे पास से एज़ टू सी एज़ टू सीएज टू सीएज टू सीएज टू है मैं लेकूंगा एनविटेल इसको एनविटेल अगर मैं इसको ऐसे लिकूंगा तो आईज विटेल रहे हो यह कहीं और अटैजडेल यह मुझे पता है यह एज़ सब्स्टिक्वेंट है अब चोड़ देते हो उसमें कुछ और अटैजडेल यह में पता होता है लेकिन यह वाला प्यूट पार्ट जो है मैं इसको एनविटेल बोलूँका और इस वाले पार्ट को आईजडेल बोलूँका अगर मैं इसको ऐसे लिखूंगा मैं इसको ऐसे भी लिखूंगा इन दोनों में डिफरेंस हैं इसमें वन डिखरी कारबबन एक्टम किसी ग्रूप या चेंशे डाज्ट होता इसमें 2 डिगरी कारबन एक्टम किसी ग्रूप या चेंश्ट होता मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ इसमें त्री डिग्री कार्बन एटम किसी ग्रूप या चेन से अटास्ट होगा अगर आईजो ग्रूप यह वाला होता है और इसमें वन डिग्री कार्बन एटम अटास्ट था तो से अटरी यह भुषुन सबस्कि कर संटास्ट हो नन υस्किर कषगर कर हुआ सास्ट शुक्रद से से कहिंटरी अर्घ मतलब से कहिए तो से कहिए था começar साब्भित रूह से कहना कि सताइब यह कुड्री वग prose उसके पैसकए और कि से कहिंटरी बेताइब और तर्शीरी होगा उसको पर टर्ट ब्योटेल गोलते हैं तर्शीरी मत्ब तर्ट तर्ट ब्योटेल गोलते हैं तर्ट ब्योटेल तीनों में डिफरेंस हैं कि नॉर्मल इसे कि सेकंड डिफरेंस होता है और तर्शी में त्री डिफरेंस होता है अच्छा ठीक है मालों अपने पास ऐसी कि बने अब बताव अब तो लिखूंगा एंपेंट है और इसको लिखेंगे कार्बन अगर कहीं कामिया जाता हो तो देख लिए अगर नहीं भी लिखा एडर्जन तो कोई फरक नहीं परता है अपने कहेंगे कि ऐसे है तो तो कोई बात है आई सब्सक्राइब इस इसको अगर लिकेंगे तो दैट विल भी सेकेंडरी पेंटाइब इस इस नंगर नहीं कि तन्मीर यनौ… तो फर टूब डिग्री कर्वनेर इल अब कार्श तेट वर थुछ०। अब टैट पर टूण्य के तो ढ माARS। तो मुछ। पर टूण्य क। पहुं। चुछ। बल्टैएब दो इसेकंडरी पंटाइल इसो पंटाइल टर्शडी इन को बता हिएं वो ताओ में बताईब नियु पेटर यह ग्रूप से जो आइसो नियो सेकेंडरी टर्शिरी आइसो ब्यूटेल नॉर्मल ब्यूटेल यह सब जो वर्ड यूज होंगे यह सब मैं आपको अच्छे से कंपेरिजम दिख रहा है आपकूने WAड़ था इस से कारे मैं आपकूने है अपकूने कार अपकूने कारे मैं पही है जो होते हैं जैसे अगर मैं ऐसे लिखूंगे तो अभी तो बताया था आपने यह इथिनाइल है इथिनाइल इस टू डबल बॉंड इस यह इथिन होता है एक हाइडरजन रिबॉफ करो तो आपने कहता है इथिनाइल होता है इथिनाइल के जगह अपने से विनाइल भी होता है यह यूज होता है इसके ने विनाइल को ठीक है अगर अगर है तो दिस इस काल्ड एलाइल ग्रूप इसको अपन कहेंगे एलाइल ग्रूप अगर अपन लिखता है ना ऐसे बंजीन तो उसको पर फिनल ग्रूप भी बोल सकते हैं बंजीन को चैसेसी सिसिक्स तेक्स पीएज़ देंग कोरी मेंजीन वे सकते हैं यह फिनल रूप्ष अगर आज mostly उपस्ट्टिटेट्वनगे थो अपन को फिनल रूप आइप फिनल ग्रूप अबन आय UPeic नमिक बात करते हैं ओंत विसम Criti staying road in the way you pick Up the अब इवन फंक्शेविग्रूप की बाद नहीं करता है आप इवर अप्शेविग्रूप को तो इसमें कुछ पार्ट आखेंगे तो जो नाम लेंगे नां स gonna तो नेम में क्या क्या आएगा वो देखते हैं तो जो पर नाम लिखेंगे कि किसी कर तो उसमें पर लिखेंगे सब्स्टिट्टुएंट्स इसे लिखें नेम इक्वल टू तो फर्क नहीं पड़ेगा पहले आपने लिखेंगे सब्स्टिटुएंट इन अल्फाबेटिकल लिखेंगे सब्स्टिटुएंट लिखो फिर वर्ड रूट लिखो फिर आप सिकंडरी सफिक्स लिखो सफिक्स लिखो उसके बाद प्राइमरी सफिक्स लिखो यह आई पर नहीं होता है तो जो अब ने यह सब्स्टिटुएंट लिखा ना सब्स्टिट्ट्ट्ट्स क्या हैं? the group or atom which are not in the which are not included in the main carbon chain carbon chain offward root that is called carbon skeleton carbon ka main change carbon skeleton are substitutes these are always written before them these are always are written before word root in the alphabetical order in the alphabetical order in alphabetical order numbers are never included numbers are never included numbers etc are never included in alphabetical order never involved in alphabetical order numbers numbers are not involved in alphabetical order but if we write a name then we will know that we will know that we are good Substituent are groups or atom which are not included to the main chain are not not included in the carbon chain of the word root are substituents. These are always written before the word root in alphabetical order. Numbers को कर अभी, alphabetical order में काउटनी करेंगे. But ISO and NEO includes in alphabetical order. मतलब ISO का I और NEO का N, alphabetical order में अगर आप ISO भी उटेल निखोगे तो I include करूँगा, भी नहीं करूँगा भी उटेल. Word root is the number of carbon atom in the main carbon chain. carbon chain जैसे सीवन होगा तो मित लिखुगा It's the word root सीट होता तो इत होता है सीटरी होगा तो फ्राप होगा like that we'll write next we can write secondary suffix R3 only secondary suffix written just after the word root वो ते लिखा ही वाए, किसके बाद किसको लिखना है सबसे पहले कौन, फिर कौन तो secondary suffix जो होगा R in in and in मतलब मुझे यह चेक करना पड़ेगा कि अगर कार्बन स्केलेटरल में डबल बॉंड है तो वो एलकीन होगा ट्रेपल बॉंड है तो अगर डबल बॉंड या ट्रेपल बॉंड नहीं है तो मैं प्रोपेन ब्यूटेन मतलब एन लिखुगा और प्राइमरी सफिक्स जो होता है वो फंक्शल ग्रूप्स होता है वैसे तो भी अपना हैड्रो करवन पड़ेगे तो फंक्शल ग्रूप लिखने की जोर होती नहीं है देर विल बी नो प्राइमरी सफिक्स प्राइमरी सफिक्स इस सिनियर मोस्ट फंशिल में तब अब भी सीनियर आने वाली है सिनियर मोस्ट फंशी को तो फंशने परना करने या था आपने के इटा था अपने का यह बताएंगे तो पहले बन फंट खर तो चलो हाइट्रोकार्बन की बात परता है आयूपेक नेमिंग औफ हाइट्रोकार्बन यह लिखा हुआ है आपके पर सब इससे ही अपन पहले लिखेंगे तो अपन क्या कहेंगे पॉइंट वान लिखते हैं आयूपेक नेमिंग के लिए एलकेंज आलवेस फॉलो लौंगस चेन लौंगस चेनरूल का मतलब जिसमें सबसे जादा कर्बन आटम होगे लौंगस चेन यह कार्बन लौंगस में शबसे जादा कर्बन अटम होगे मेरे पास ऐसे के मैं तो पर कहेंगे इसके ही कमारा कार्बन चेन अगर मेरे पास ऐसे के बने तो फिर अपन कहीं कि इधर से इधर सबसे बड़ा चीज़ देख रहा है तो मैं वही का बंचेंग को चूज करों है 1234567 123456 तो 7 वाले को इंप्रूट करूंबा इस वाइमें चेंग कि में चेंगें में चेंग वह का जिसमें सबसे ज्यादा कार्वन आटम सोंगे कि मालनो करी पासे कि मेरे यहां पर है से लिखाओ यहां पर मने है से लिखाओ तो भी मेरे में चेंगे लिखाओ तो भी मेरे में चेंगे लिखाओ कि यहां पर जितना कार्विन अटम आ रहा है उतना ना तो यहां पर आ रहा है और नहीं यहां पर आ कि यहां पर आप लेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 कि अभी लिखते ना ऐसे अब अगर मालो मेरे पास एक ऐसे चेंगे अब अगर मालो मेरे पास एक ऐसे चेंगे कि एक ऐसे के विन है और एक ऐसे कर लेता हूं कि जो मुझे चाहिए इसमें मैक्सिम नंबर ऑफ कार्वेशन है इनकार बंचेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 अब नम्मरिंग भी है वही मैं सोचू काउंटर 9 किया थी 10 कहां से अच्छा अब उनको कैसे किसी ने बता भी दिया था नम्मरिंग गलत किया है तो अपन क्या करेंगे अब न मैं कोशिन चाहता था जिसमें एक से जादा चेंड में एक जैसा कार्वन आए तो क्या करेंगे चलो देखते हैं पहले चेक करते हैं यह वन टू ट्री फ़र फाइव छीग सेवन एट नाइग लोनों न्या रहे था अब मज़ा आगे अब किसको चूज करेंगे तो पर क्या करेंगे if the number of carbonate, if more than one chain has same number of maximum carbonate, which has maximum number of carbonate, which has maximum number of carbonate, which has maximum number of carbonate, which has more than one chain, which has more than one chain. Let's check all of them. Let's check in the first one, if the number of carbonate, which has more than one chain, then we have two of them. एक यह मतलब 1 2 3 4 5 6 7 8 9 मतलब एक सब्सक्टिट्वेंट है किस पर थर्ड कार्बन एटम पर और एक है किस पर सिक्स्ट कार्बन एटम पर बस दो आएंगे लेकिन अगर मैं ऐसे चूज करता हूँ इसको अगर मैं ऐसे चूज करता हूँ तो फिर कितने आएंगे एक यह आएगा एक दो तीन चार पांच सब्सक्टिट्वेंट नहीं होता लेकिन वह मैंचेंट से अटाज्ड होते हैं उन्हीं को अपन सब्सक्टिट्वेंट करते हैं तो यहां पर एक सब्सक्टिट्वेंट यह आता एक सब्सक्टिट्वेंट यह आता एक सब्सक्टिट्वेंट यह आएगा एक यह आएगा और एक यह आएगा कि इतने सारी सब्सक्रीट आएं पांच सब्सक्रीट मतलब वही हमारा की तो एलकेन में हमेशा अपने फॉलो करेंगे लाउंगे चेन डूल आपको सबसे पहले यह डिसाइड करना है कि कहां पर लॉंगेश्ट चेन है अगर एक से ज्यादा लॉंगेश्ट चेन मतलब एक से जाद़ चीन है, same number of carbon atom लें, then we will choose the main chain as that carbon chain which has maximum number of substituted. तेक है? छोनो ठीक है, मुझे ये तो समाजना है, कर नाता है. अब एक दूसरा रूल होता है. रूल नंबर टू. इसको करते हैं पर लोईस्ट सम्रूलुट. कि विलो सम्रूल का मतलब होता है उन कार्बन के नंबर को एड़ कर दो जिन पर सब्स्टिटुटुट प्रसंट कि एड़ कि दन नंबर कि पॉर नंबर ऑप दी कारबन अटम कारबन अटम अटम हों इस ब्सब्सटुटों इस वटास्ट सब्सिकुटुबैंट इस अधास्ट इस अधास्ट चला वजाट कर लागा उसको करते पर लोगेस्ट सम् ठीकिरों from which we get the lowest number, the side from which we get the lowest sum is the correct number. Is the correct number. It will be the correct number. Let's see. It has such a given. So I'll number it here. 1, 2, 3, 4, 5, 6. This is the longest chain. तो उसको number कर नहीं था. अगर मैं यहां से number करूँगा तो एक substitute यहां present होगा जो मेरा carbon chain में नहीं नहीं आया, main chain में नहीं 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 आया, तो मैं 2 और 4 number को add कर लूँगा. 2 प्लस 4 is equal to 6 है. मैं उन number को add करूँगा जिन से substitute अटास्ट है. डोजन मेटर वो carbon है, या halogen है, या oxygen है, मुझे कोई फरक नहीं पड़ता. जहां पर जो भी मेरे main chain में नहीं नहीं आया, वो सबके सब substitute है. hydrogen के अलावा, जो भी अटास्ट है, उन से वो सब substitute है. और मैं उन number को जिन carbon atom पे substitute प्रेजंट है, उस carbon के number का sum ले दूँगा. तो carbon 6 तो यहां से भी आएगा 6, यहां से भी number करोगे, तब भी आएगा तो मैं इसको ऐसे कर लाता हूँ. 1-2-3-4-5- और यह 6- अगर मैं उदर से numbering करूँगा, तो मैं कहां 3 को add करूँगा और 5 को add करूँगा. तो यहां से मेरे पास आएगा 3- प्लस 5- तो मैं कहूँगा भई, यह वाला numbering correct नहीं है, यह वाला correct numbering है, क्योंकि उससे lowest sum आ रहे हैं. That is what I mean by the lowest sum. अब इसमें तो अपन कहते हैं, अब इसमें का कोई मतलब ही नहीं है. एक ही substitute है. तो उसके लिए अपन कहते है, लोकेंट रूल पड़ों फिर. यह तो लोसम रूल था, ठीक है, भई, माल गया. अब एक होता है, लोस्ट लोकेंट रूली. ठीक है. अब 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 नाम इसके नहीं लिख रहे हैं, एक बड़ नबरिंग तो समझने की कैसे नबरिंग करना है, उसके बड़ नाम तो लेखी लेगे, जिसको नम्बरिंग आ गया ना, उसको नाम लिखना बहुत असान होता है. नँवारी टोबार है तो बहुत असा होता है उसको का लेखेंगे थार्ड रूट याइट इसकोड लोगन डूरी जह पर जोड़ वर फंक्शना गॉर जहुनरी ने कि दिस रोल कि इस योज्ट रवन फंक्शनल रूप सब्सक्राइब पर प्रसंट जब फंक्शन रूप बहुत इंपॉर्टन सब्सक्राइब इतना ज्यादा इंपॉर्टन्स कि इसके लिए इसको वाइलेट कर सकते हैं तो फंक्शन रूप आएगा तो बहुत ज्यादा चैन्ज थोड़े से चैंज करेंगे लेकिन लोगन डूल का मतलब है आप नेंबरिंग उस तरफ से शुरू करो जहां से आपको लोस्ट सम मिले और लोस्ट नमबर फॉर्डा फॉर्प लोगन जैसे अपने पास ऐसे कि मिलता अगर अगर भी उनिज़िए हनल करते तो वान टू थे मतलब लोकेंट वाले कार्बन अटम को चोटा नंबर कितना मिलता त्री जबकि मैं यहां से नंबर करता तो यहां पर लोकेंट वाले क तो आप वहां से नंबरिंग शुरू करो जहां से सबस्टिक्वेंट वाले कार्बन अटम को छोटा शुचना उब यहां से तरी नंबर मिल रहा था इसलिए वो आप मतलब है आप वहां जहां से कार्बन एटम के जो लोकेंट यह जो सब्सक्रिटुएंट देना इसका नम्बर इस लिए था विकोज कार्बन को छोटा नमबर मिला था वाहां से कि आपने इसमें थोटा संब्रूल भी आता है इसके यह वाला नम्रें करेक्ट था क्योंकि आपने इसमें लोएस्ट लोकेंट को भी फॉलो किया है तो अपने पास एक ही एक अटम है अगर मेरे पास ऐसे गिवन होता है ना वन टू थी और अपने ऐसे लिखते हैं तो ओविस्टी मुझे बताने की दुरूत नहीं कि अपन नम्रें यहां से करेंगे तो गट दो अपन नम्रें यहां से करेंगे तो गट देलोस्ट किट तो अपन कहेंगे इदर से नम्रें करो तो भी टू मिलना है तो फिर करेंगे तो अपन कहेंगे पहले तो नमबर करो तो इसमें टू प्लस पॉर इसईकल टूशिक्स आ रहा है इसमें टू डेस प्लस फूर डैस विजिकल टूशिक्ष आ रहा है इसमें तो लोइस लोकेंट भी फॉलो नहीं हो रहा है और इसमें तो लोइस सम्भी सेम आ रहा है फिर विच विल भी दोनों ही सही माल लेते हैं या फिर कोई एक ही सही होगा तो आपन कहेंगे दो करेक्ट वन इस this one वो क्यों तो आपन कहेंगे दिखाँ पहें इव दो लोईस सम्भी सेंगे अगर लोईस सम्भी सेम आजायए if the lowest sum is same then the correct numbering is in दिन तरेक्ट नंबरें इस इन अलफबेटिक लाटर मैंने इसको अलफबेटिक लाटर में और किया वो कैसे इसलिए यह वाला करेक्ट नंबरिंग नहीं है इसलिए यह वाला करेक्ट नंबरिंग करेंगे अगर लोई सम सेम है तो तो फिर अपना सेजियू कर लेंगे अब अब पर ने लॉंग फड़ा है यह तो अब यह तो लोगन पढ़ा रहे थे तो चलो पढ़ा दिया वह भी साचुराइट दोगा कर लिया कि ठीक है मेरे पास उसकी जगह ऐसे होता तब भी में वहीं करता मुझे लगा इसको लिखता तो थोड़ा फन पर लगता कि यह मतलब ठीक है कैसे क्या करना है कि इसमें अगर आप चेक करोगे तो लॉंगस चेन यहीं रहेगा कि नंबरिम कर में सब्सक्राइब कर तो यहां पर जो जो नुटार्श फॉर फारफ फ़ाइव एट होता तो फिर करेक्ट नंबरीं कौन सा होता है तो पर कहते हैं फंक्शल ग्रूप मतलब कौन है वहाँ पर फंक्शल ग्रूप तो जाओ फ्जी मीन्स इसमें पर कहेंगे यह कार्बन अगर एक होगा तो इसको एक कार्बन अटम वाला सुप्स्टिट्टिट्ट ने तो सब्स्टिट्टीट्ट ना तो में ताहिल लेखूंग तो इसलिए तो आप बताते हैं कि टर्मिनल कार्बन एटम चीछ तरी होता है और वो किसी से अटास्ट होगा तो एक कार्बन एटम वाले को अधाईल बोलूंगा और दो कार्बन एटम वाले को इताईल बोलूंगा कि अलफबेटिक रॉडर में पहले यह आएगा उसके बाद एम आएगा वीजिटी बढ़ता है तो तो अब्यूसी बात है इताईल वाला सही होगा उसको छोटा नंबर में बिलना चाहिए अगर लुए सम से मैं तो करेक्ट नम्बरिक उस तरफ से होगा जहां से अलफबेटिक रॉडर में चोटा नंबर में बिलेगा यह वाला करेक्ट होगे और अपना यूपेक नेम लिख देंगे यह मिथायल है यह इथायल है आपने अभी आयूपेक नेम लिखके बताया था कि पहले किसको लिखते हैं सब्स्टिट्टिवेंट को बाद में आँ ग इतिक है टिक तो किया गरेंगे इसका एयूपेक न्यम लिखेंगे इसका तो पन कहां से लिखेंगे यह से शुरू कि यहां से अधायल करें पूल जाओ तो पहले लिखो और पend viral लिखो जो भी आप सब्स्टिट्वेंट लिखोंगे उनको नंबर देना पढ़ेगा कारबन में कहा लिका हुआ है तो मैं लिखूंगा थ्री इधाइल थर्ड कारबन एक्टम पे इधाईल ग्रूप है फिर्फ कारबन एक्टम पे मिठाइल ग्रूप है नाम और नंबर के बीच में हइफन लगाना होगा तो ये थर्ड कार्बन एक्टम पर ये वाला करेक्ट नम्बरेंगे सो 1 2 3 4 इसी को जींगर लो थर्ड कार्बन एक्टम पर फिफ्ट कार्बन एक्टम पर मिठाइल ग्रूप है और टोटल कार्बन अपने पास कितने हैं दट आज तो इसका नम लिखना है तो इसका नम लिखना है तो इसका एवाले का तो तो लिख देंगे बैए इधर का लिक है यह भी मिठाइल है यह भी मिठाइल है अब आप दोनों से ही मैं तो दो बार लिक देते हैं तो इसमें लिख दिया तो इसमें लिख लोग तू कॉमा फोर से करवन एक मिठाइल एक मिठाइल है विए मिठाइल है सब्सक्राइब दो नमबर के बीच में कमा लगाओ कि दो मिठाइल है और टोटल हो गया है कि इसका नाव कि इसके लिए लिख देता है इसका नाम लिख लेकर इसमें सील था एक और एक और सी था नम्बरिंग यासे करनी थी क्योंकि लोई सम्सेम आ रहा था तो हमने अलफा बटिकल अडर में नम्बरिंग कर लिया तो आलफा बीडिकल अडर में नम्बरिंग की लिखिया अपने अलफाबेटीकल अडर में इंपरें तो पन लेकैंगे अलफाबेट ना पहले तो टू ब्रोमा पोर क्लॉरो है कि टोटल कारबनेटम कितने पांच तो पैंटेंटेंग यह लोगाई कि यह हैट्रोकार्बन का आई पेक नहीं होगी कैसे पर लिखना होता है कि अब अगर मानने अपने पास ऐसे के रहे तो पर यह से नहीं कहेंगे नियो पेटेंड बोल सकते हैं बट फिल राइट दा लॉंगेश्च चेंट अपर लेकिंगे टूटू टाइब मिध्यल प्रोपें इस पर भी एक मिध्यख रूप आप है इस पर भी एक मिध्य फिल घुब रतिन कार्बन कार्बन ला लों नों डिश्चेंट ने तो अगर ऐसे है तो आपन केंगे यही तो लिखा है कि बीच में खार्वन है यह स्परीट तो ऐसे लिखतो कि या ऐसे लिखतो हमें तो अपन को तो यह पर लिखतो अब अब तह Hum लेख दिया किसी भी कार्बन पर बीच में कार्बन होगा और और ये वाले कार्बन जो है जहां बंड बंड वहाँ कारबन होता है तो यहां पर यहां कार्बन होगा और इसके पास फॉक्षा है कि कि दो कंपलीट है न तो दो हो सकते हैं इसके कौन है निमीड है कि तो जाएसा है और फाइव यहां से थीος फाइब यहां से भी लिखो तो भी 5 हैं यहां से लेको तो भी 5 सब 5 है 5 से ज़ादा होई नहीं सकता तो थार्ड कार्बन एक्टम पे दो इथाइल ग्रूप बना लो आप सी टूएच फई वाले थिए टू सिस्टीट्ट वाला सब्स्टीट्वेंट तो लिख देता है 3 3 डाइ इथाइल एंटे लोग ही होगी है तो अब एन कहेंगे ऐसे लिखें तो अब कहेंगे लिखा तो है यह और यह क्या डिफिंस है कि वन हो गया है टू हो गया है त्री हो गया है दो मिधाल टू मिधाइल और प्रोपेन टू टू डाइमिधाइल प्रोपेन हो क्या लगए तो अपन कहेंगे ऐसे हैं तो तो कुछ भी लिखो मैं क्या पर पड़ेगा वन टू त्री फोर फाइब पांच कार्बन अटम कोई सब्स्ट्टिटुएंट नहीं है तो हो क्या पेंटेन तो अपन देंगे ऐसे लिखा तो लिखो हमें क्या प्रप्राइब वन टू त्री फॉर तो एक टू पर मिधाइल ग्रूप है एक थ्री पर मिधाइल ग्रूप है और लॉंगेश्ट चेन हो गया चार कार्मन अटम का तो टू कॉमा त्री डाइब मिधाइल टू टेंट यह एलकेन का है यह पेट नेमिंग है आज बस हो गया प्रण के दो मैं नेक्स क्लास करेंगे पने उसी का कुछ प्रूप ठीक चलेगा एक्स्ट्रा ग्लास में फिर उसके बाद अब दो कई तो कल सुबह सुबहों कि यह पीडिय जए लिए जादा बढ़ा देंगे आज सुबह ना सुबह शुबह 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 साथ बजे से ना मतलब खाना भी निखा पाया कॉंटिनुस्टी क्लास चल रहा है बोलो क्या प्रॉब्लम है मिस्टर श्याब कुमार मेरी बंटली मैं तो कर से दिनक सकता यह बना ले कि यह की तरी टाइक है प्रेटी जरूरी थड़ी ऐसे लिखो अब लेकिए कंफियूस करने के लिए मेरी परशी मैं एच लिखूँ एवी सिटी पूरा लिखूंगा तो जैट तक कि यह दोनों से मैं कैसे पता चला और सी बात है दोनों के आयोपक नेम से कैसे दिखे हमें क्या वर पड़ता है हमें तो आयोपक नेम से आता है कोई लेना देना नहीं है बिलकुल जल्दी बहुत तर एक एक्जांपल में आपने बिया था राइट कॉंजुएटेटेट आइसेड अफ दे फॉलाइंग बेसिस उसमें सब्सक्राइश निकाल के सब्सक्राइब आपने बिया थैंसर कॉश्यन बोलो